Hey guys so welcome back. मैं हूं श्वेता और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। I hope you all are doing well. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ Cooking vlog होने वाला है और जैसे कि गेस्ट आ जाते हैं हमें यही सोचना पड़ता है हम क्या बनाएं। तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ ऐसे दो तीन रेसिपी जो आप झटपट से बना सकते हो। तो share my video with your family और फ्रेंड्स। अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। So let's get started.
तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं बनाने वाली हूँ gulab jamun. इसके लिए शुगर सिरप तैयार करना होता है तो वो पहले का तैयार करके रख लेते हैं। 500 सौ एमएल के करीब मैंने पानी डाला है एक पैन में और इसमें मैं साढ़े चार सौ ग्राम के करीब इसमें शक्कर ऐड करूँगी यानी चीनी, और इसे हाई फ्लेम पर मेल्ट होने देंगे। जब ये मेल्ट हो जाएगा तब मैं इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पर पाँच मिनट और सिमर करूँगी। बिल्कुल स्लो फ्लेम पर पाँच मिनट रहने देना है फिर। और इसमें दो इलायची के भी डाल दिए मैंने दाने और इसकी अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। फिर इसे ढक कर रख दूँगी। ये सिरप बनकर तैयार है। ये घर पर बना हुआ जो खोआ है ना उसी का मैं यूज़ कर रही हूँ। इसमें करीब दो से ढाई चम्मच के बराबर मैंने मैदा ऐड किया है। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। तो ये 200 ग्राम के करीब ये खोआ है और इसमें बिल्कुल दो से ढाई चम्मच, छोटे चम्मच होना चाहिए बिल्कुल मैदा, वरना आपका सख्त बनेगा आपका जो gulab jamun. और इसमें पिंच ऑफ यानी वन फोर टी स्पून के करीब करीब इसमें आपको बेकिंग पाउडर ऐड करना, जिससे कि आपका gulab jamun बहुत अच्छा सा सॉफ्ट बनेगा, मॉइस्ट बनेगा और बिल्कुल सिरप सोक कर लेगा। और इसको अच्छे से बिल्कुल गूँथ लेना है, ये आटे के जैसा हो जाएगा आपका और बिल्कुल सॉफ्ट सा दो होना चाहिए फ्रेंड्स। फिर इसके हम बॉल्स बना लेंगे। तो ये जो मावा के बॉल्स होते हैं ना फ्रेंड्स, थोड़ा सा आपको गर्म तेल में डालकर भी चेक कर लेना है कहीं ये फट तो नहीं रहा है। तो इस तरह से सारे बॉल्स मैंने प्रिपेयर कर लिए हैं। अब तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म करने के बाद बिल्कुल स्लो टू मीडियम कर देना है। छोटा सा बॉल मैंने डालकर चेक कर लिया था कहीं ये फट तो नहीं रहा है। और इसी तरह से थोड़े से हम डालेंगे जितना आपका पैन में अटे ना, क्योंकि ये फूलेगा भी तो उस हिसाब से एक साथ पूरे नहीं डालने हैं। तो मैंने डाल लिया और धीरे से छोटे से जो चम्मच से होता है ना, आप ऊपर में ऑयल डालते हुए इस तरह से हल्के हाथों से पलटते जाए। जब एक तरफ हो जाए तभी आपको पलटना है, वरना ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा तो ये टूट भी सकता है हिलाने के समय। तो इस तरह से सारा मैंने बिल्कुल डार्क ब्राउन होने तक इसको कर लिया, क्योंकि जब हम सिरप में डालते हैं ना तो अब ये थोड़ा सा लाइट कलर का हो जाता है, इसलिए आप इसको बिल्कुल प्रॉपर तरीके से सेकिए स्लो टू मीडियम फ्लेम पर, ताकि ये अंदर से भी अच्छे से कुक हो जाए। और इसे मैंने गरम शुगर सिरप में ऐड कर लिया है। तो वो जो गरम कर लीजिएगा आप, अगर आप ठंडे में डालेंगे ना शुगर सिरप में तो ये अच्छे से सोक नहीं करेगा। मैंने थोड़ा सा और गर्म कर लिया था शुगर सिरप को, उसी में मैंने फ्राई किए हुए जो gulab jamun है ना सारे डाल लिए थे। और ये करीब दो घंटे के लिए रहने दिया था और ये बिल्कुल आप देख सकते हो डबल इन साइज़ हो चुका है। और इसे मैंने एक कंटेनर में निकाल कर रख दिया है।
नेक्स्ट होने वाला है नमकीन की रेसिपी, Namak Paare और Papdi बनाने वाली हूँ। थोड़े से मैदे में मैंने थोड़ा सा जैसे कि जीरा ऐड किया है, मंगरेल ऐड किया है, अजवाइन को क्रश करके डाला है, नमक ऐड किया है स्वाद अनुसार। आप चाहे तो इसमें कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। और इसमें इतना जो तेल डालना है जिसको मोइन कहते हैं कि ये आपका मुट्ठी बनने लगे, थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स के जैसा भी हो जाता है आपका, तब समझ लीजिए बिल्कुल आपका खस्ता बनने वाला है। बहुत अच्छा हल्का और क्रिस्पी बनेगा आपके Namak Paare या Papdi. तो उसी हिसाब से आपको मोइन डालना होता है। फिर इस सेमी सॉफ्ट सा डो तैयार कर लिया है।
पानी डालकर।
इसे 15 मिनट्स रेस्ट करने देंगे। फिर आप जैसा चाहे अपने हिसाब से शेप कट कर सकते हैं। मैंने इसे रोलिंग पिन पे चकला से इस तरह से बेल लेना है, बिल्कुल फ्लैट, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखूँगी क्योंकि कुक करने में टाइम लगता है। पतली सी जो Papdi होती है ना, वही मैं बनाने वाली हूँ। तो ये Namak Paare होने वाला है। इस तरह से मैंने स्ट्राइप्स में काट लिया है, छोटा बड़ा जैसा भी आप काट सकते हो। और फ्लेम को मैंने ऑलरेडी जो ऑयल है ना गर्म कर लिया, जिसमें मैंने gulab jamun सेके थे उसी ऑयल में मैं सेक लूँगी इन सभी को। फ्लेम को बिल्कुल हाई रखना है। ऑयल जब गर्म हो जाता है तो बिल्कुल स्लो टू मीडियम कर देना है, तभी इसे डालना है। और अच्छे से बोथ साइड में कुरकुरा होने तक, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाता है ना, तब इसे सेक लूँगी। इसी तरह से मैं दूसरा है ना जो Papdi तैयार करूँगी, इसके लिए जो मैंने बेल लिया है रोटी के जैसा पूरा इसको, और इसमें मैंने फॉर्क या नाइफ़ से आपको इसमें छेद करना होता है जो Papdi बनाने के लिए ना, वरना ये पूड़ी जैसा फूल जाता है। तो Namak Paare में आपको कोई भी छेद वगैरह करने की ज़रूरत नहीं होती। इसे मैंने जो नाइफ़ से ना थोड़ा सा होल जैसा कर लिया था, आप चाहे तो फॉर्क होता है ना उससे भी थोड़ा सा छेद कर लीजिए। और इस तरह से सारे ही मैंने कोई एक कटर ले लीजिए, मोल्ड ले सकते हैं, उससे मैंने कट कर लिया है। तो ये पहला वाला जो Namak Paare बनकर तैयार है, दूसरा ये Papdi बनकर भी तैयार हो जाएगी, इसे भी मैंने डाल लिया है। और मीडियम टू स्लो फ्लेम पर बिल्कुल गोल्डन होने तक ये सेक लूँगी। तो इस तरह से जब आप फॉक से करते हो ना तो ये फूलती नहीं है, वरना ये बिल्कुल पूड़ी बन जाएगी। तो दूसरा स्टेप भी मैं करूँगी। इसी तरह से मैंने बेल लिया है और ये मैंने थोड़ा सा ट्रायंगल शेप में मैंने इसको कट किया है। इस तरह से भी आप चाहे तो जो नमकीन बना के रख सकते हो, papdi chaat बना सकते हो इससे, जो कि मैं आगे आपको दिखाने वाली हूँ कि मैं इसके साथ क्या करने वाली हूँ। तो इस तरह से मैंने ट्रायंगल पीसेस में कट कर लिया है। नेक्स्ट इसे भी मैंने इसी तरह से नाइफ़ से थोड़ा सा प्रिक कर लिया है ताकि ये फूले ना, और मैंने सेक लिया है, Papdi बनकर तैयार है। और जो थर्ड राउंड है ट्रायंगल शेप वाला, उसे भी मैं कर लेती हूँ। इसको भी अच्छे से मीडियम टू स्लो फ्लेम पर मैं अच्छे से कुक करूँगी गोल्डन ब्राउन होने तक। जितना आप पतला बेलोगे ना उतना ज़्यादा जो papdi chaat बनाने में ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये बिल्कुल नाचोस जैसा हो गया है फ्रेंड्स, आप इसको मस्ट ट्राई करना। तो ये तीन डिफरेंट शेप्स के बन चुके हैं, gulab jamun और Papdi, साथ में Namak Paare, ये सारा कुछ तैयार है। एयर टाइट कंटेनर में आप रख लीजिए, कभी भी मेहमान आए तो आप देख सकते हो।
तो अब मैं papdi chaat बनाने वाली हूँ। तो जो मैंने Papdi बनाई थी ना ट्रायंगल और जो राउंड वाले भी उसको भी डाल लिया है। खूब सारा दही ऐड करना है, आलू ऐड किया है मैंने। और दही बिल्कुल थिक डालेंगे ना तो ही आपकी जो papdi chaat होती है टेस्टी होती है। इसमें आप मोठ दाल डालिए जो भिगोया हुआ, मैंने इसमें भिगोया हुआ मूंग दाल डाला है सोख किया हुआ। फिर दोबारा से इसके ऊपर थोड़ा सा आलू और साथ में इसमें जो भी प्याज है, दही है, साथ में ये खट्टी मीठी इमली की चटनी मैंने बना के रखी थी, इसका भी वीडियो मैं कभी आपके साथ शेयर कर दूंगी। जो ग्रीन कोरिएंडर चटनी है ना मिंट वाली और धनिया पत्ता की मिक्स करी हुई, वो डालिए, प्याज डालिए। और इसमें जो है ना बाहर का मार्केट स्टाइल में आपको बनाना है तो इसमें थोड़ा सा जो ग्रेट किया हुआ जो चुकंदर होता है बीट रूट, साथ में गाजर, उसको भी ऐड कीजिए। और दोबारा से जो लेयर बाय लेयर आप करोगे ना तो ही टेस्टी लगता है। फिर दोबारा से दही वगैरह ऐड करके मैंने इसमें मसाले ऐड किया है, भुना हुआ जीरा पाउडर, चाट मसाला, नमक थोड़ा सा, साथ में मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा टमाटर ऐड किया है, ऊपर से मैंने सेव डाले हैं। और इसी तरह से लेयर करते जाइए, बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। और अनार तो और ज़्यादा खूबसूरती बढ़ा देता है। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा टेम्पटिंग, डिलीशियस, बिल्कुल मार्केट स्टाइल का बना है। आप इसको भी गेस्ट को सर्व कर सकते हो। तो इस तरह की सारी मैंने प्लेटिंग कर दिया है और साइड से भी जो एक्स्ट्रा Papdi है ना वो मैंने लगा दिया है। तो बहुत ज़्यादा डिलीशियस बना था फ्रेंड्स। और मैं आपको टेस्ट करके भी बताऊंगी, ऐसा नहीं कि मैंने बनाया है तो टेस्टी होगा। आप मस्ट ट्राई, जैसे मैंने बताया ना उस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और gulab jamun देख सकते हो कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। तो I hope आज का वीडियो थोड़ा सा भी आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नए हैं तो मिलते हैं कोई अनदर वीडियो के साथ। Tata and bye bye.